नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। 2019 का लोकसभा चुनाव, विपक्ष और सत्ताधारी बीजेपी दोनों ने कमर कसनी शुरू कर दी है और पुख्ता तैयारियां की जा रही हैं 2019 के लिए। रणनीति इतनी मजबूत हो कि 2019 में सत्ता में आए, ऐसी कोशिश है सत्ताधारी बीजेपी की भी और विपक्ष की भी। और विपक्ष जो है इस चुनाव में 2019 में एक मंच में बीजेपी के खिलाफ एक साथ लड़ने की जो कोशिश है वो कर रहा है कि सभी विपक्षी पार्टियां एक मंच पे आ जाएं और एक साथ चुनाव लड़ें। और ऐसे में बिहार से एक आवाज़ आई है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में बिहार एक बहुत महत्वपूर्ण जो रोल है वो अदा करता है। और बिहार से अगर ऐसी आवाज़ आती है, और ये आवाज़ है बिहार के उभरते हुए चेहरे कह सकते हैं tejaswi yadav की। tejaswi yadav जिस तरह से राजनीति में सक्रिय हुए, सक्रिय होने के बाद जो संयमता दिखाई उन्होंने और जिस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल वो करते हैं, ऐसे लगता है कि भविष्य में tejaswi yadav बिहार की जो राजनीति हो उसको एक अलग लेवल तक लेके जाएंगे। स्तर बिहार की राजनीति का वो बदलते हुए नजर आ रहा है। और ऐसे में तेजस्वी ने विपक्षी पार्टियों को घमंड छोड़ के, उन्होंने कहा कि विपक्षी पार्टियों को 2019 में बीजेपी को हराने के लिए अहंकार छोड़ना चाहिए और एक मंच पे खड़ा होना चाहिए। आपको बताएं कि इसका जो एक छोटा सा झलक कह सकते हैं, झांकी जो था वो कर्नाटक में जब शपथ ग्रहण समारोह हो रहा था उस समय दिखा। सभी विपक्षी पार्टियां एक मंच पे थी, लेकिन विपक्ष के सब सामने जो सबसे बड़ी समस्या आ जाती है वो ये आ जाती है कि अगर विपक्ष एक साथ खड़ा होता है तो फिर पेंच जो है वो फंस जाता है कि 2019 में प्रधानमंत्री का चेहरा कौन, क्योंकि सबको फिर प्रधानमंत्री बनना होता है। और ऐसे में tejaswi yadav का ये बयान कि अहंकार छोड़ें और एक मंच पे खड़े होकर चुनाव लड़ें, यानी कि कहीं ना कहीं ये संदेश मायावती के लिए हो सकता है, कहीं ना कहीं ये संदेश चंद्रबाबू नायडू के लिए हो सकता है, कहीं ना कहीं ये संदेश ममता बनर्जी के लिए भी हो सकता है और अखिलेश यादव के लिए भी हो सकता है। यानी कि जितने भी बड़े चेहरे हैं, क्योंकि अखिलेश यादव ने भी कुछ दिन पहले कहा था कि हम 2019 में प्रधानमंत्री का चेहरा तो मैं खुद को नहीं समझता, मुझे उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनना है, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं चाहूँगा कि जो देश का प्रधानमंत्री हो वो उत्तर प्रदेश से हो। यानी कहीं ना कहीं एक तरीके से कहें कि प्रधानमंत्री के चेहरे को लेके विपक्ष में जो घमासान है उस पर tejaswi yadav ने एक अपना राय रखी है और विपक्षी पार्टियों को एक मंच पर आने के लिए अहंकार छोड़ने की बात कही है। 2019 के चुनाव की भविष्य कैसा होगा, 2019 में क्या चेहरा होगा विपक्ष का, क्या चेहरा होगा बीजेपी का और कौन होगा प्रधानमंत्री उम्मीदवार, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल tejaswi yadav एक अच्छा संकेत देते हुए कि आप लोग अहंकार छोड़ें और एक मंच पे आएं। देश और दुनिया की ऐसी तमाम बड़ी खबरें हम सोशल मीडिया और यूट्यूब फेसबुक के जरिए आप तक पहुंचाते रहते हैं। हमारा Video अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।